हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक और बड़ी खुशखबरी लेकर के हम आप लोग के बीच आ चुके हैं। फ्रेंड्स, बिहार समाज कल्याण विभाग की तरफ से बहुत ही बड़ी रिक्वायरमेंट यहाँ पर जारी किया गया है। संविदा पर बहाल होंगे तीस हज़ार महिला कोऑर्डिनेटर, यानी कि अब बिहार राज्य के अंतर्गत तीस हज़ार महिलाओं के लिए यहाँ पर आवेदन आ चुकी है। आवेदन आप लोग को महिला कोऑर्डिनेटर के पोस्ट पर होना है। अब इस रिक्वायरमेंट में पूरी डिटेल्स जानकारी देखते हैं कि ये जो तीस हज़ार महिला कोऑर्डिनेटर का जो बहाली होगा उसके लिए कब से होगा, ऑनलाइन ऑनलाइन होगा तो क्या प्रोसेस रहेगा, योग्यता क्या रखा जाएगा और उसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस होने वाला है पूरा कंप्लीट जानकारी आपको मैं इस वीडियो के माध्यम से देंगे। तो चलिए ऑफिशियल टाइप का जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है उसे देखते हैं और कंप्लीट जानकारी ले लेते हैं। फ्रेंड्स, बता दूं कि अगर आपने चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि क्या होगा कि बिहार राज्य के अंतर्गत कोई भी नई रिक्वायरमेंट आती है तो हम सारे रिक्वायरमेंट को आपको टाइम टू टाइम कवर करके आपको वीडियो बना करके हम डालते रहते हैं, तो आपको भी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हो आज के पेपर के माध्यम से ये न्यूज़ जारी किया गया है। संविदा पर बहाल होंगे तीस हज़ार महिला कोऑर्डिनेटर। अब कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर नई रिक्वायरमेंट तीस हज़ार महिला कोऑर्डिनेटर की रिक्वायरमेंट आने वाली है। फ्रेंड्स, डिटेल्स में देखते हैं। केंद्र और राज्य सरकार की ओर से महिला की सुरक्षा, शिक्षा और आर्थिक विकास के लिए चलाई जा रही योजनाओं की जानकारी ग्रामीण इलाकों तक पहुंचाने के लिए प्रदेश में तीस हजार महिला कोऑर्डिनेटर की बहाली की जाएगी। यानी अब फ्रेंड्स समझ गए होंगे कि गांव में अभी भी बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर शिक्षा नहीं मिल पा रहा है, सुरक्षा नहीं मिल पा रहा है महिलाओं को। उसी को देख रेख के लिए यहाँ पर तीस हज़ार महिला की महिला कोऑर्डिनेटर पोस्ट के लिए यहाँ पर रिक्वायरमेंट निकाली जाएगी। संविदा पर बहाली होगा और इन महिलाओं को मानदेय दिया जाएगा, यानी कि प्रत्येक महीना इन लोग को पेमेंट दिए जाएंगे। समाज कल्याण विभाग ने खाका बनाया है, यानी कि पूर्ण रूप से इसे तैयार कर लिया गया कि किस रूप में वैकेंसीज आना है और किस टाइप को रिक्वायरमेंट आएंगे, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, पूरी यहाँ पर खाका तैयार कर चुका है। अब विलंब किस बात की है वो देख लेते हैं। कैबिनेट की मंजूरी के बाद बहाली प्रक्रिया शुरू होगी, यानी कि अभी ये बहाली प्रक्रिया शुरू नहीं हुआ है। अब कैबिनेट की मंजूरी मिलने वाला है, कैबिनेट में फाइल बढ़ा दिया गया है और वहाँ पर मंजूरी मिलने के बाद इसकी बहाली की प्रक्रिया शुरू हो जाएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस हम आपको दिखाते हैं। ये टोला सेवक के तर्ज पर बहाल होंगे ताकि ग्रामीण महिलाओं को योजनाओं का लाभ जल्द मिल सके। यह सेविका पंचायत स्तर पर नियुक्त होंगे, यानी कि टोला सेवक के तर्ज पर बहाल होंगे। अब टोला सेवक क्या होता है वो जान लीजिए। टोला सेवक होता है कि एक टोल में, ग्रामीण में, गांव में एक टोल होता है, उस टोल के अंतर्गत एक शिक्षक नियुक्त किए किए हैं जो कि उस टोल में जितने भी बच्चे होते हैं उन सारे बच्चे को प्राथमिक स्कूल पढ़ने के लिए भेजते हैं, तो उसमें टोला सेवक का एक टीचर नियुक्त किया गया। इसी तरह से प्रत्येक गांव में प्रत्येक जो वार्ड होंगे उस वार्ड में महिला कोऑर्डिनेटर नियुक्त किए जाएंगे, जिसका काम रहेगा उस जो ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे हैं उसको शिक्षा देना, महिलाओं को आगे बढ़ाने की रणनीति दिखाना, ये सारे काम रहेंगे। यानी कि सिंपल सी बात है कि यहाँ पर डायरेक्ट उनके मार्क्स के आधार पर रिक्वायरमेंट होंगे। सिलेक्शन प्रोसेस क्लियर समझिए, टोला सेवक के आधार पर, यानी कि उनके जो मार्क्स होंगे डायरेक्ट मार्क्स के आधार पर रिक्वायरमेंट होंगे। अब किस क्लास के स्टूडेंट इसमें अप्लाई करेंगे, तो यहाँ पर जो अप्लाई करने का प्रोसेस रहेगा महिला कोऑर्डिनेटर का, कम से कम जो ट्वेल्थ पास स्टूडेंट होंगे वो सारे अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर महिला कोऑर्डिनेटर है तो सिर्फ और सिर्फ जो महिला कैंडिडेट होंगे वो सारे कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई करेंगे। तो बिल्कुल रूप से नई रिक्वायरमेंट है, जैसे ही रिक्वायरमेंट कैबिनेट से स्वीकृत होने के बाद आती है हम आपको नई रिक्वायरमेंट का नोटिफिकेशन डालेंगे। और इसी तरह से गवर्नमेंट वाला नई नई वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को पहले सब्सक्राइब करें, दोस्तों में शेयर करिएगा, जिससे कि उनको भी टाइम टू टाइम जानकारी मिलता रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.